नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने दोस्तों पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे इस कैरेक्टर को हम कैसे बनाए हैं और इसको हमने वॉक करके भी दिखाए थे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, हमारे पास कुछ दोस्तों ने कमेंट किया है, उस कमेंट को हम सॉल्व करके आपके इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों टॉपिक शुरू करने से पहले मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan. तो दोस्तों इस पे मैं जो है कार्टून बना के लगाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कार्टून मैंने लगाया हूँ। अगर दोस्तों इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन था, एक दोस्त ने कमेंट किया था कि हम कैसे पता करें कि इस पे BoneTool apply किया हुआ है या नहीं किया हुआ। हमारे पास ये कैरेक्टर है, हमने इस पे BoneTool apply किया हूँ। तो हमें पता है बिल्कुल ही सिंपल वे में कर सकते हैं। जो ही आप इस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं इस पर बोन जो है शो कर जाएगा, मतलब है कि इस पे BoneTool apply किया हुआ है। उसके बाद इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन था कि जब हम BoneTool apply कर देते हैं और उसके बाद मैं इसमें EyeBlink लगाता हूं तो EyeBlink नहीं हो पाता है। दोस्तों ये जो है आप अगर EyeBlink लगाते हैं, मान लीजिए इस कैरेक्टर पे हमने BoneTool apply कर दिए, अब हम इसमें EyeBlink लगाना है। EyeBlink लगाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर जाना पड़ेगा। हमने इसके अंदर आए हैं। अब यहाँ पे आप कोई भी Animation जब करते हैं तो ऑटोमेटिक वहाँ पे Animation हो जाएगा। अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए ये हमारे पास आई है, ये हमने क्या किया यहाँ पे इसमें EyeBlink लगा रखा हूँ, आप देख सकते हैं। तो पहले तो आपको जितना भी Animation इसमें लगाना है और आपको फ्रेम क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ तक भी Animation. आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको फ्रेम क्रिएट किया हूँ, आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम बाहर जाते हैं तो आपको यहाँ पे Animation शो होगा। एक चीज़ और इसमें ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आपके पास यहाँ पे हमने क्लिक किए, अगर इसके अंदर जाते हैं, अगर ये ग्राफिक होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट में अगर जाते हैं, प्रॉपर्टी के ऑब्जेक्ट में, अगर यहाँ पे मान लीजिए मूवी क्लिप है तो आपको ये Animation नहीं होगा। आप देख सकते हैं इसमें Animation बंद हो गया। तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि इसको सेलेक्ट करें और यहाँ पे ग्राफिक में कन्वर्ट कर दें, तो ही आपको यहाँ पे Animation शो होगा। और ये चीज़ का ध्यान आपको यहाँ पे भी रखना पड़ेगा, अगर इसके अंदर जाते हैं तो इसको भी आप ग्राफिक में रखना पड़ेगा। सिंबल जब कन्वर्ट करते हैं तो उसको हमेशा ध्यान रखें वो ग्राफिक में होना चाहिए, तभी इसमें Animation हो पाएगा।
उसके बाद आगे बढ़ते हैं। एक मैसेज आया था मेरे पास कि मैं कोई भी Animation कर देता हूं, लेकिन जब हम उस कैरेक्टर को कॉपी पेस्ट करता हूं, जैसा कि मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि कोई भी सीन आप क्रिएट करते हैं तो एक कैरेक्टर को दूसरे कैरेक्टर के सीन्स में आप उसको ले जा सकते हैं सिंपल कॉपी पेस्ट करके। लेकिन उन्होंने बोला कि कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, सिर्फ कैरेक्टर कॉपी हो रहा है लेकिन उसका Animation नहीं हो रहा। तो मैं आपको बता दूँ, जैसे मान लीजिए ये हमारा कैरेक्टर है, हमने इसमें Animation लगाया, आप देख सकते हैं इसमें Animation लगा हुआ है। अब इसको हम कॉपी करेंगे, कॉपी करते हैं यहाँ से, और एक मैं न्यू सीन क्रिएट करता हूँ। ये मैंने एक न्यू सीन क्रिएट किया हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 0 फ्रेम आया, तो हम इसको फ्रेम को बढ़ाते हैं। हमने जो ही फ्रेम को बढ़ाया इसमें देखिए Animation आ गया है। तो जब कोई भी कैरेक्टर को आप कॉपी पेस्ट करते हैं तो आप Animation लगा के इसको सिंबल में कन्वर्ट नहीं करना है। जब कोई भी कैरेक्टर हो उसको पहले आप सिंबल में कन्वर्ट करें, उसके बाद उसके अंदर जाते हैं, उसके बाद हम Animation लगाते हैं। अगर मान लीजिए हमारे पास क्या होता है कि ये हमने इसमें Animation लगाए हैं, आप देख सकते हैं इसमें Animation हमने क्रिएट किए हैं। अगर आप यहाँ पे पूरे को सेलेक्ट करते हैं और F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं, इसका Animation ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, इसके अंदर कोई भी Animation नहीं है। तो आप ऐसे Animation नहीं हो पाएगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि पहले हम कोई भी कैरेक्टर है उसको हम सिंबल में कन्वर्ट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सिंबल बना हुआ है। उसके बाद हम इसके अंदर जाते हैं और सभी को यहाँ पे लेयर वाइज में अलग किए हमने, और उसके बाद इसमें Animation लगाए हैं। और उसके बाद बाहर जाते हैं और बाहर आने के बाद इस कैरेक्टर को कॉपी पेस्ट करके कहीं भी ले जा सकते हैं। तो इस टाइप से आप कोई भी कैरेक्टर जब बनाते हैं उसको पहले सिंबल में कन्वर्ट करें, उसके बाद उसको जो है अंदर जाके Animation लगाएं, और बाहर आने के बाद अगर उस कैरेक्टर को कॉपी पेस्ट करते हैं तो आपके सीन्स में वो Animation ज़रूर होगा। अब एक और क्वेश्चन था और बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन है वो, और अगर आपने मेरे वीडियो को अगर नहीं देखते हैं शुरू से तो आपको ये सब प्रॉब्लम बिल्कुल आएगी, क्योंकि मैं हर वीडियो में आपको पीछे के वीडियो में आपको दिखाया हूँ कि कैसे उसको क्रिएट करते हैं, कैसे हम बेसिक टूल्स का यूज करते हैं। आप लोग पहले वीडियो नहीं देखते हैं और लास्ट में जो वीडियो होता है वो वीडियो पे आप कमेंट करते हैं कि ये चीज़ कैसे होगा। तो प्लीज़ मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि पहले पीछे का वीडियो देखें, उसके बाद ही आगे का वीडियो आपको समझ आएगा। तो इसका एक मैं न्यू सीन्स को क्रिएट करता हूँ।
ये सीन को मैंने क्रिएट किए। अब उन्होंने क्वेश्चन किया कि क्या हमको कोई भी सीन्स जो कैरेक्टर बनाते हैं उसको सिंबल में कन्वर्ट करना ज़रूरी है। मैं इसके लिए बोलूँगा दोस्तों, कोई भी यहाँ पे कैरेक्टर जब बनाते हैं तो उसको सिंबल में ही कन्वर्ट करना बिल्कुल ज़रूरी है, तभी आप कोई भी Animation यहाँ पे बना सकते हैं, कोई भी सीन्स को क्रिएट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप सिंबल में कन्वर्ट नहीं करते हैं, क्या होगा, हर चीज़ आपको मान लीजिए यहीं पे कोई भी चीज़ बना हुआ है, मान लीजिए किसी चीज़ को हमने सिंबल में कन्वर्ट नहीं किए, सब यहाँ पे रखा हुआ है। आप जब इसमें Animation करोगे तो क्या होगा, कभी तो आपको ऐसे हो जाएगा, कभी क्या होगा कि इसका हम उठा के इधर रखे तो इसका आउटलाइन यहीं पे रह गया। कुछ Animation करना चाहते हैं, मान लीजिए इसको Animation करना इस पे रख दिए, अब क्या हुआ, ये दोनों मर्ज हो गया, आप देख सकते हैं। आप किस टाइप से, इस टाइप से आप Animation नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, हर किसी को पहले सिंबल में कन्वर्ट करते हैं, फिर आप उसको Animation करते हैं। इसका एक और तरीका मैं बताता हूँ। मान लीजिए हमारे पास एक बॉक्स है और एक मैंने सर्कल बनाया। अब मान लीजिए इसमें Animation लगाना है, मान लीजिए यहाँ पे गए, इसमें क्या किए, अब इसमें मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे गए F6 लगाता हूँ, इसमें मैंने Animation लगा दिया यहाँ पे। अब मैं चाहता हूँ ये फर्स्ट फ्रेम पे यहाँ पे है, यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं इस टाइप से कट कट के आएगा। इसमें आप जो है क्लासिक ट्विन नहीं लगा सकते, जब तक क्लासिक ट्विन नहीं लगाएंगे ये Animation नहीं होगा। अब ये शेप है, आप शेप ट्विन लगा सकते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से Animation इसमें हो रहा है। लेकिन जो ही आप इसमें कुछ करेंगे तो ये कैरेक्टर यहीं आधा रह जाएगा। तो आपको बिना सिंबल में कन्वर्ट किए हुए बहुत सारा प्रॉब्लम होगा। इसलिए आप कोई भी कैरेक्टर यहाँ पे बनाते हैं, कोई भी Animation लगाते हैं, उसको आप सिंबल में कन्वर्ट करना ज़रूरी होता है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि सिंबल में कन्वर्ट ना करें तो वो आपकी मर्जी है। तो ये था दोस्तों कुछ जो आप लोगों ने हमें कमेंट किया था उसका जो है सॉल्यूशन। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए।